क्या प्रधानमंत्री narendramodi का जादू खत्म हो रहा है? क्या जनता का अब भाजपा से विश्वास उठ रहा है? क्या वजह है कि कर्नाटक की जनता ने भाजपा को सत्ता से बेदखल कर दिया? क्या अकेले प्रधानमंत्री narendramodi के नाम पर वोट मांगना भाजपा के लिए घाटे का सौदा साबित हो रहा है? यह सवाल इसलिए उभर रहा है क्योंकि 2018 में देश के 21 राज्य और 71% आबादी पर बीजेपी का शासन था, लेकिन अब बीजेपी सत्ता सिर्फ 45% आबादी तक ही सिमट गई है। फिलहाल देश में 30 विधानसभाएं हैं, इनमें दो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुदुचेरी भी है। कर्नाटक के नतीजों के बाद बीजेपी अब 15 प्रदेशों में सत्ता में है। इनमें भी अपने बूते पर सिर्फ 9 प्रदेशों की सत्ता में है, बाकी 6 प्रदेशों में गठबंधन साथियों के साथ। इनमें से कोई भी दक्षिण भारत का राज्य नहीं है। जिस कर्नाटक में भाजपा की सत्ता थी और कर्नाटक के रास्ते पूरे दक्षिण भारत में कब्जा करने का भाजपा का इरादा था, जो कर्नाटक का गढ़ ध्वस्त होने की वजह से उनका सपना भी बिखरा हुआ लग रहा है। दक्षिण भारत के 5 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश से कुल 130 लोकसभा सांसद आते हैं। इनमें बीजेपी के केवल 29 सांसद हैं, यानी सिर्फ 22%, जिनमें से 25 सांसद कर्नाटक से और 4 तेलंगाना से हैं। दक्षिण भारत के इन राज्यों की विधानसभाओं में कुल 923 विधायक विधायक हैं। कर्नाटक चुनाव से पहले तक इनमें से बीजेपी के पास कुल 135 विधायक थे। कर्नाटक में बीजेपी के 40 विधायक कम होने के बाद यह आंकड़ा घटकर 95 आया हुआ है, यानी दक्षिण भारत के कुल विधायकों में बीजेपी के सिर्फ 10% विधायक है। पूरे देश में अगर भाजपा का कई राज है तो नॉर्थ ईस्ट में, यानी पूर्वोत्तर भारत सिक्किम समेत में। नॉर्थ ईस्ट के 8 राज्यों में कुल चार सौ अट्ठानवे विधायक हैं। इनमें से बीजेपी के 206 विधायक हैं, यानी 41% लोगों के ऊपर भाजपा का राज है। इसी तरह नॉर्थ ईस्ट के राज्यों से कुल 25 सांसद आते हैं, इनमें बीजेपी के 15 सांसद हैं। असम में हेमंत शर्मा की अगुवाई में बीजेपी की सरकार है। नागालैंड में एनडीपीपी यानी नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी की अगुवाई, अगुवाई में बीजेपी सत्ता में है। एनडीपीपी के नेफ्यू रियो सीएम है। मणिपुर में बीजेपी स्थानीय पार्टी के साथ सत्ता में है। बीजेपी के बीरेन सिंह सीएम है। मिजोरम में मिजो नेशनल फ्रंट की सरकार है और जोरामथंगा वहाँ मुख्यमंत्री पद पर मौजूद है। त्रिपुरा में बीजेपी सत्ता में है, यहाँ मानिक साहा मुख्यमंत्री है। अरुणाचल प्रदेश में बीजेपी सत्ता में है, यहाँ पेमा खांडू मुख्यमंत्री है। सिक्किम में सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा सत्ता में है, प्रेम सिंह तमांग सीएम है। बीजेपी का राज्य में कोई विधायक नहीं, लेकिन एस एसकेएम में बीजेपी की अगुवाई वाले एनडीए का हिस्सा है। पश्चिम भारत के महाराष्ट्र में शिंदे की शिवसेना के साथ भाजपा की सरकार है। गुजरात में भाजपा की पूर्ण बहुमत की सरकार है और राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है। दक्षिण भारत की तरह पूर्व भारत में भी भा-, भाजपा की कहीं पे भी सत्ता नहीं है।
अब भाजपा और प्रधानमंत्री मोदी, अमित शाह, जेपी नड्डा को अपनी आगे की रणनीति के बारे में गंभीरता से सोचना चाहिए। कर्नाटक की एक हार ने बीजेपी को उसकी नींद से उठा दिया है। ये वो नींद है जिसने पार्टी को अति आत्मविश्वास में ला दिया था और जिस वजह से वो अपनी खुद की गलतियों को नज़रअंदाज करती आ रही थी। लेकिन कर्नाटक के नतीजों ने बता दिया है कि बीजेपी अजेय नहीं है। पीएम मोदी का साथ होना जीत की गारंटी नहीं देता और हर बार डबल इंजन का दाव चल जाए ये ज़रूरी नहीं। सीटों के समीकरण के लिहाज से तो बीजेपी के लिए चिंता बनी ही है। कई राज्यों में उसका डबल इंजन वाला दाव फेल होना भी उसे आत्ममंथन करने पर मजबूर कर रहा है। हिमाचल में सत्ता गंवाई गई है और अब कर्नाटक में करारी हार मिली है। दोनों ही राज्यों में एक इंजन पूरी तरह फेल हुआ है। इसी तरह बीजेपी की हर चुनाव में दिख रही समान रणनीति भी उसके लिए अब चिंता का सबब बन गया है। हर चुनाव को राष्ट्रवाद से जोड़ देना, हर चुनाव में सिर्फ ध्रुवीकरण पर फोकस करना, हर चुनाव में पीएम मोदी को ही सबसे बड़ा स्टार प्रचारक बनाना, ये फैक्टर अब पार्टी को उम्मीद के मुताबिक रिटर्न नहीं दे रहे। जिस तरह से कांग्रेस ने लोकल मुद्दों को राज्यों में उठाना शुरू कर दिया है, आने वाले दिनों में कांग्रेस का लोकल मुद्दा उठाना बीजेपी के लिए बड़ी चिंता बन सकता है।
जोमेटो और आप? नमस्कार जी, क्या खाएँगे आप?
आप जो
कुछ तो खाना पड़ेगा आपको। सबसे फेवरेट प्लेयर कौन सा है आपका? मेसी। और आप? रोनाल्डो। क्या आप क्या बिजनेस करते थे?
हमारा कपड़े का व्यापार था, मोबाइल एक्सेसरीज शोरूम से सेकंड्स आता है पूरा, वो सब उठाते थे।
जीएसटी से आपको नुकसान हुआ, फायदा हुआ?
बहुत नुकसान हुआ।
नहीं होता, वैसे अगर ऑर्डर लेके चले जाते और मेरे तीन बच्चे हैं, मेरी माँ है।
फिफ्टीन रुपीज का ऑफ तो ऑफ कर दिया। सौ रुपए के काम का है हमारा जो व्यापार है वो जीएसटी।
2024 में अगर भाजपा को पुनः सत्ता में आना है और मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है तो भाजपा को अपनी रणनीति में बदलाव लाने की बहुत ज़रूरत है।